हिंदु धर्म के अनुसार हमारे शास्त्रों में चार धामों का वर्णन मिलता है जिन में बद्रिनाथ, दुआरीका, रामेश्वरम और पुरी है मानिता है कि भगवान विश्णु जब चारो धामों पर बसे तो सबसे पहले बद्रिनाथ कए वहाँ उन्होंने इस्तनान किया इसके बाद वो गुजरात के दुआरीका गए और वहाँ पर कपड़े बदले दुआरीका के बाद ओडिसा के पुरी में उन्होंने भोजन किया और अंद में टमिल नाडु के रामेश्वरम में विश्राम किया पुरी में भगवान श्री जगनात का मंदिर है पुरी के इस मंदिर में भगवान जगनात, उनके भाई बाल भद्र और बहन सुबद्रा की लकड़ी की मूर्तिया है लकड़ी की मूर्तियों वाला ये देश का अनुखा मंदिर है जगनात मंदिर की एसी तमाम विशेशता हैं साथ ही मंदिर से जुड़ी एसी कई कहानिया हैं जो सद्यों से रहस्य बनी हुई है तो आज हम आपको जगनात मंदिर के कुछ एसे रहस्यों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके आगे विग्यानिक भी हार गए मंदिर से जुड़ी एक मानेता है कि जब भगवान श्रीकरष्ण अपनी देत्याग की और उनका अंतिम संसकार किया गया तो शरीर के एक हिस्से को छोड़ कर उनकी पूरी देहर पंस्तत में विलिन हो गई मानेता है कि भगवान श्रीकरष्ण का रदय एक जिन्दा इंसान की तरह दढ़कता रहा कहते हैं कि वो दिल आज भी सुरक्षित है और भगवान जगनात की लकड़ी के मूर्ती के अंदर है जगनात पुरी मंदिर की तीनों मूर्तियां हर बारा साल में बदली जाती है पुरानी मूर्तियों के जगर नई मूर्तिया इस्तापित कर दी जाती है मूर्ति बदलने की ये प्रक्रिया भी काफी रोचक होती है जिस वक्त मुर्थिया बदली जाती है उस वक्त पुरे शहर की बिजली काट दी जाती है मंदीर के आसपास पुरी तरह से अंधेरा कर दिया जाता है मंदीर के बाहर CRPF की सुरक्षा तेनात कर दी जाती है मंदीर में किसी की भी इंट्री पर सक्त पाबंधी होती है सिर्फ उसी पुजारी को मंदरी के अंदर जाने की अनुमती होती है जिने मुर्तिया बदलनी होती है इस बीच पुजारी की आँकों पर भी पट्टिया बांदी जाती है और हातों में गलप्स पेनाए जाते हैं इसके बार मूर्तिया बदलने की प्रक्रिया शुरू होती है पुरानी मूर्तियों की जगर नई मूर्तिया लगा दी जाती है लेकिन एक चीज ऐसी होती है जो कभी भी नहीं बदी जाती है और ये है ब्रह्मपदार्थ ब्रह्मपदार्थ को पुराने मूर्ती से निकाल कर नई मूर्ती में डाल दिया जाता है ये ब्रह्मपदार्थ क्या है इसके बारे में आज तक कोई भी जानकारी उप्रब्द नहीं है बस कुछ किस्से हैं जो मूर्ती बदलने वाले पुजारियों से सुनने को मिले है बहुत बदलने वाले कुछ भुजारियों ने बताया है कि जब भर्मपदार्थ को पुरानी मुर्ती से निकाल कर नई मुर्ती में डालते हैं तो हातों से ही ऐसा किया जाता है उस वक्त ऐसा लगता है मानो हातों में कुछ उचल रहा है जैसे कि कोई खरगोश उचल रहा हो उनका कहना है कि ब्रमपदार्थ कोई ऐसी चीज है जिसमें जान है क्योंकि हातों में दस्ताने होते हैं इसलिए उस पदार्थ के बारे में ज्यादा एहसास नहीं हो पाता यानि की ब्रह्मपदार्थ के जीवित पदार्थ होने की कहाने जरूर है लेकिन इसकी हाकिकत क्या है ये कोई नहीं जानता सीह दुआर का रहस्यर भागवान जगनाद जी का ये भव्य मंदिर पूरी में समुद्र के किनारे इस्तित है मंदिर में प्रवेश करने के लिए एक सीह दुआर है जिसके बारे में मानेता है कि जब तक आप अपने कदम सीह दुआर के भीतर नहीं रखते इसी प्रकार वापसी के समय सीह दुआर से बहार निकलते समय जैसे ही आप पहला कदम बहार निकालते हैं समुद्री की आवाजे फिर से आने लगती है पक्षियों का रहस्य आमतोर पर मंदीर, मस्जित या किसी बड़ी इमारत पर पक्षियों को बेठे हुए देखा जाता है लेकिन जगनात मंदीर के ऊपर से कभी भी किसी पक्षि को उड़ते हुए नहीं देखा गया यहां तक की मंदीर परिस्तर में कभी कोई पक्षि भी बेठा हुआ दिखाई नहीं देता यही वज़य है की मंदीर के ऊपर से हवाई जहाज और हेलिकॉप्टर के उड़ान भरने पर भी मनाई है मंदीर की परचाई का रहस्य जगनाद मंदीर करीब 4 लाग वर्ग फिट के एरिये में है इसकी उचाई 24 फिट है आम तोर पर दिन में या किसी भी वक्त किसी भी इमारत, चीज या फिर इनसान की परचाई जमीन पर दिखाई देती है लेकिन जगनाद मंदीर की परचाई कभी भी किसी ने नहीं देखी इसके अलावा मंदीर के शिखर पर जो ज़ंडा लगा है उसे लेकर भी बड़ा रहस्य है इस ज़ंडे को हर रोज बदलने का नियम है मानेता है कि अगर किसी दिन ज़ंडे को नहीं बदला गया तो शहर मंदीर अगले 18 सालों के लिए बंद हो जाएगा इसके अलावा ये जणडा हमेशा हवा की विप्रित दिशा में उड़ता है इसके अलावा मंदीर के शिखर पर एक सुदर्शन चक्र भी है कहा जाता है कि पुरी के किसी भी कोने से अगर इस सुदर्शन चक्र को देखा जाए तो उसका मुह आपकी ही तरफ नजर आता है मंदीर की रसोई का रहस्य कहा जाता है कि जगनान मंदीर में दुनिया की सबसे बड़ी रसोई है इस रसोई में 500 रसोई है और उनके 300 साहय काम करते है इस रसोई से जुड़ा एक रहस्य ये है कि यहाँ चाहे लाखों भकता जाए कभी प्रसाद कम नहीं पड़ा लेकिन जैसे ही मंदीर का गेट बंध होने का वक्त आता है प्रसाद अपने आप खत्म हो जाता है यानि यहाँ प्रसाद कभी भी व्यर्थ नहीं होता इसके अलावा मंदीर में जो प्रसाद बनता है वो लकडी के एक चूले पर बनाया जाता है ये प्रसाद साथ बरतनों में बनाया जाता है साथो बर्तनों को एक के उपर एक करके एक साथ रखा जाता है यानि साथो बर्तन चूले पर एक सिडी की तरह रखे होते हैं सबसे हिरानी की बात तो ये है कि जो बर्तन सबसे उपर यानि की साथो नंबर पर होता है उसमें सबसे पहले प्रसाद बन कर त्यार होता है इसके बाद छटे, पांचवे, चोथे, तीसरे, दूसरे और सबसे आखrån में पहले यानि की सबसे नीचे के वर्तन में प्रसाद बन कर त्यार होता है